महाराष्ट्र में छिड़े सियासी संग्राम पर Supreme Court ने संज्ञान क्या लिया? उद्धव ठाकरे खेमे से लेकर के शरद पवार के खेमे तक खलबली मच गई। विधायकों की अयोग्यता के मामले में Supreme Court ने नसीहत दी तो कोर्ट को भी कुछ समय के अंदर सटीक जवाब दे दिया गया। महाराष्ट्र में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले क्या एक बार फिर से बदलेगी महाराष्ट्र की सियासी तस्वीर, और क्या उद्धव ठाकरे Supreme Court के फैसले पर इतने निर्भर हो चुके हैं कि अब उनके गुट के रिवाइव होने की उम्मीद भी नहीं है? इस प्रकरण पर हम विस्तार से इस रिपोर्ट में चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे आग्रह है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। देखते रहिए मुद्दा गरम है। शिवसेना शिंदे गुट के 16 विधायकों की अयोग्यता पर सुनवाई की गई Supreme Court में। कोर्ट ने विधानसभा अध्यक्ष से कहा कि आप इस मामले पर फैसला लंबे समय तक टाल नहीं सकते, आपको इसकी समय सीमा तय करनी होगी। इसके बाद में मामले की सुनवाई दो हफ्ते तक के लिए स्थगित कर दी गई। उधर कोर्ट ने शिवसेना के नाम और सिंबल से जुड़े मामले की सुनवाई तीन हफ्ते के लिए स्थगित कर दी है। Chief justice of India D Y Chandrachud, justice J B Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा की बेंच ने दोनों मामलों पर सुनवाई की है। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की अगुवाई वाली शिवसेना और उनके वफादार विधायकों की अयोग्यता याचिकाओं पर फैसले में देरी पर विधानसभा अध्यक्ष rahul narvekar की तरफ से भी चुप्पी तोड़ी गई है, जिसे साफ तौर पर उद्धव ठाकरे और शरद पवार को लेकर के करारा जवाब माना जा रहा है। नार्वेकर ने कहा कि शिवसेना विधायकों के खिलाफ दायर अयोग्यता याचिकाओं पर निर्णय लेने में देरी नहीं की जाएगी। हालांकि उन्होंने यह भी स्पष्ट किया कि वो इस संबंध में कोई भी जल्दबाजी भी नहीं दिखाएंगे, क्योंकि ऐसा करने से साफ तौर पर घोर अन्याय हो सकता है। अयोग्यता की याचिकाओं के निस्तारण में देरी को लेकर के rahul narvekar एनसीपी यानी कि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के पवार गुट और उद्धव ठाकरे गुट के निशाने पर हैं। इतना ही नहीं, महाराष्ट्र विधानसभा अध्यक्ष ने Supreme Court से एक सप्ताह के भीतर याचिकाओं के निस्तारण की डेडलाइन पूछी है। Supreme Court का निर्देश मिलने के बाद में rahul narvekar ने कहा, Supreme Court की टिप्पणी की जानकारी नहीं है, मुझे इस मामले में देरी करने में कोई भी दिलचस्पी नहीं है और ना ही मैं जल्दबाजी करने जा रहा हूं, क्योंकि इसका नतीजा घोर अन्याय के रूप में सामने आ सकता है। Supreme Court ने टिप्पणी की थी कि उचित समय के भीतर भीतर याचिकाओं पर निर्णय लेने के निर्देश के बावजूद स्पष्ट रूप से अब तक कुछ भी नहीं किया गया है। इस पर विधानसभा अध्यक्ष ने कहा कि नियमों और संवैधानिक प्रावधानों का पालन करने के बाद जल्द से जल्द निर्णय लिया जाएगा।
नार्वेकर ने कहा कि मुझे Supreme Court के आदेश की प्रति अभी तक नहीं मिली है। वो Supreme Court के आदेश की प्रति का दरअसल इंतजार कर रहे हैं। वो जानना चाहते हैं कि आखिरकार जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया उनकी तरफ से क्या कहा गया, उसके बाद ही वही कोई फैसला ले सकते हैं। अदालत में क्या हुआ इसकी भी उन्हें जानकारी नहीं है, जैसा कि उन्होंने बताया। उन्होंने कहा कि मुझे आदेश की सामग्री की जानकारी नहीं है, मैं अदालत के आदेश का अध्ययन करने के बाद ही कोई टिप्पणी कर पाऊंगा। rahul narvekar ने कहा कि वो जल्द से जल्द और उचित समय पर निर्णय लेंगे। उन्होंने कहा कि आप निश्चिंत रहें, जल्द से जल्द निर्णय लिया जाएगा। rahul narvekar ने अपने समक्ष दायर अयोग्यता याचिकाओं की संख्या का खुलासा करने से साफ तौर पर इंकार कर दिया। नार्वेकर ने कहा कि मैं ये सुनिश्चित करने के लिए अपनी क्षमता के मुताबिक सब कुछ कर रहा हूं कि जल्द से जल्द फैसला सुनाया जाए। मेरे समक्ष कई याचिकाएं लंबित हैं। प्रधान न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पीठ ने 18 सितंबर को महाराष्ट्र विधानसभा के अध्यक्ष को अयोग्यता याचिकाओं पर फैसला लेने के लिए एक सप्ताह के भीतर समय सीमा बताने का निर्देश देते हुए कहा था कि ये अनिश्चित काल तक के लिए नहीं चल सकता, हमें समय सीमा के बारे में बताएं। यानी कि साफ तौर पर Supreme Court ये कह रहा था कि जिन विधायकों के खिलाफ में उनकी अयोग्यता को लेकर के जो उनके खिलाफ में याचिकाएं दायर की गई हैं उसे हम अनिश्चित काल तक के लिए नहीं खींच सकते। लिहाजा जो विधानसभा के स्पीकर हैं, जो अध्यक्ष हैं, दरअसल उन्हें यह समय सीमा तय करनी होगी कि आखिरकार इस पर उनकी तरफ से निर्णय कब तक लिया जाएगा। तो साफ तौर पर rahul narvekar ने यह कहा है कि सभी लोग निश्चिंत रहें, समय आने पर इसका फैसला आ जाएगा और वो जानबूझ करके इसमें डिले नहीं कर रहे हैं, वो जानबूझ करके इस मामले को नहीं लटका रहे हैं। लेकिन उन्होंने ये भी स्पष्ट कर दिया कि वो इस प्रकरण में जल्दबाजी भी नहीं दिखा सकते, क्योंकि अगर जल्दबाजी दिखाई तो साफ तौर पर एक पक्ष के साथ में अन्याय होने की संभावना है। आपको बता दें कि उद्धव ठाकरे गुट ने साफ तौर पर rahul narvekar को कई बार निशाने पर कहा लिया है और बार-बार उद्धव ठाकरे गुट की तरफ से यह कहा जाता रहा है कि पॉलिटिकल वेंडेटा के तहत जो है इस मामले पर सुनवाई लगातार टाली जा रही है। इस मामले पर कोई भी फैसला विधानसभा के अध्यक्ष की ओर से नहीं लिया जा रहा है। लगातार एक के बाद एक ऐसे सियासी हमले लिए गए हैं। अब आपको यह भी बता देते हैं कि जो एकनाथ शिंदे ने बगावत की थी और बड़े पैमाने पर उद्धव ठाकरे खेमे के तमाम विधायक और सांसदों को अपने पाले में खींच लिया था और महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी और देवेंद्र फडणवीस के साथ में मिलकर के सरकार बना ली थी, तब से लगातार उद्धव ठाकरे और एकनाथ शिंदे के बीच में 36 का आंकड़ा चल रहा है। बार-बार उद्धव ठाकरे खेमे की तरफ से सियासी वार किए जाते हैं तो एकनाथ शिंदे की ओर से सियासी पलटवार किए जाते हैं। बहरहाल।
जब तक अजीत पवार का समर्थन इस सरकार को नहीं था, तब तक बहुत सारे ऐसे कयास निकल करके सामने आ रहे थे कि अगर Supreme Court का फैसला या फिर यूं कहें कि विधानसभा के जो अध्यक्ष हैं rahul narvekar, उनकी तरफ से अगर फैसला एकनाथ शिंदे के खिलाफ में जाता है और उनके 16 विधायकों की जो सदस्यता है उसको भंग कर दिया जाता है, अयोग्य ठहरा दिया जाता है, तो महाराष्ट्र की सरकार धड़ाम से गिर जाएगी। जिन विधायकों के नंबर कम हो रहे थे उसकी दरअसल उसको पूरा कर दिया है करके अजीत पवार ने। शरद पवार के खिलाफ में बगावत करने के बाद में अजीत पवार ने जब से भारतीय जनता पार्टी और एकनाथ शिंदे के गुट के समर्थन वाली सरकार को अपना समर्थन दे दिया है, ये सरकार पूरी तरीके से स्टेबलाइज्ड हो चुकी है, पूरी तरीके से स्टेबल है। इस सरकार के गिरने की दूर दूर तक कोई भी उम्मीद नहीं है। उद्धव ठाकरे फिर चाहे तो सर पटकते रहें, संजय राउत सर पटकते रहें, शरद पवार अपनी पूरी ताकत लगा दें, अपने आप को चाणक्य बताते हैं, अपनी पूरी की पूरी चाणक्य नीति वो झोंक चुके हैं, लेकिन उन्होंने अजीत पवार के गुट को भी नहीं तोड़ पाया। और हमने शक्ति के प्रदर्शन में भी देखा है कि किस तरीके से अजीत पवार के पास में शरद पवार के कंपैरिजन में कितने बड़े पैमाने पर दरअसल समर्थन हासिल है। तो कुल मिलाकर के Uddhav Thackeray supreme court के फैसले की उम्मीद पर बैठे हुए हैं और उन्हें लगता है कि जो rahul narvekar हैं वो कहीं ना कहीं इस न्याय की लड़ाई में दरअसल कहीं ना कहीं पक्षपात, पक्षपात करते हुए दिखाई दे रहे हैं। वो निष्पक्ष तरीके से इस प्रकरण को नहीं देख रहे हैं। इसके लिए बहुत सारे गंभीर आरोप rahul narvekar के पर पहले भी उद्धव ठाकरे से लेकर के संजय राउत तक और तमाम कद्दावर नेताओं की तरफ से लगाए गए हैं। लेकिन संवैधानिक संस्थाएं संवैधानिक तरीके से काम करती हैं। किसी भी नेता की तरफ से उल जुलूल स्टेटमेंट देने से उनके काम करने का तरीका नहीं बदल जाता है। बहरहाल जो Supreme Court ने दिशा निर्देश के लिए समय की सीमा को तय करने के लिए कहा था, साफ तौर पर दिशा निर्देश जारी किए थे विधानसभा स्पीकर के लिए, तो उनकी तरफ से भी साफ तौर पर यह कह दिया गया कि वो फैसला जल्द सुनाएंगे, लेकिन इस प्रकरण को लेकर के जल्दबाजी भी नहीं दिखा सकते क्योंकि एक पक्ष के साथ में अन्याय होने की संभावना है। बहरहाल इस प्रकरण को लेकर के आपका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि जैसे ही मैं कोई नया अपडेट लेकर के आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले।